तेजस्वी टालेंटेट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आज बारा सो से जादा स्टूडेंट्स के लिए जीवन भर याद रहने वाला अक्षण है आपके सिक्षक, प्रपेशर्स, आपके माता, पिता के लिए आज का दिन बहुत एहम है और सबसे बड़ी बात कि आज से आपके करियर के साथ तेजपूर युनिवर्सिटी का नाम हमेशा के लिए जुड़ गया है आप आज जितना खुश है, उतना ही मैं भी हूँ आज आप अपने भविश्य को लेकर जितनी आशा से भरे हुए हैं, उतना ही मेरा आप सब पर अपार विश्वास है मुझे भरोसा है कि आपने तेजपूर मेरहते हुए तेजपूर युनिवर्सिटी में जो सीखा है वासम की प्रगती को, देश की प्रगती को गती देगा, नई उचाई देगा साथियों इस भरोसे की कई वज़े भी है पहला, तेजपूर का ये अितिहासिक स्थान, इसके पावरानिक इतिहास से मिलने वाली प्रेरणा दूसरा, तेजपूर विश्व विद्धाले में, आप जो काम कर रहे हैं वो मुझे बताया गया है, कि वो बहुती उत्सा जगाता है और तीसरा, पूर्वी भारत के सामर्थ पर, यहां के लोगों, यहां के नवजवानों की ख्षमतों पर राष्ट निर्मान के उनके प्रयासों पर, सिर्फ मेरा ही नहीं, देश का भी अटूट विश्वास है साथियों, अभी एवार्ड और मेडल देने से पहले, जो इनिवर्सिटी एंथम गाया गया है उसमें नहीं तभाव, तेजपूर के महान इतिहास को नमन करता है मैं इसकी कुछ पंक्तियां दोहराना चाहता हूँ और इसलिए भी दोहराना चाहता हूँ क्योंकि ये असम के गवरव, भारत रत्न, भुपेन हजारिकाजी ने लिखी है उन्हाने लिखा है अगनी गडर स्थापत्य, कलिया भोमोरार सेतु निर्मार ज्यान जोतिर मैं स्थेई स्थानते बिराजी से तेजपूर विश्व भिद्यालाए यानि जहां अगनी गड़ जैसा स्थापत्य हो, जहां कलिया भोमोरा सेतु हो, जहां ज्यान की जोति हो ऐसे स्थान पर विराजमान है तेजपूर विश्व भिद्यालाए इन तीन पंतियों में भुपेन्दा ने कितना कुछ वर्णित कर दिया है अगनी घड़ का राजकुमार अनिरुद्ध, राजकुमारी उशा, भगवान श्री क्रस्ट से जुड़ा इतिहास, महान ओहोम शुर्विर, कलिया भोमारा फुकुर की दिर्दश्टी, ज्यान का भंडार ये तेजपूर की प्रेणा है भुपेंता के साथ ही जोती प्रसाद अगरवाल, विष्णु प्रसाद राभा, ऐसे महान व्यक्तित्व, तेजपूर की पहचान रहे हैं आप इनकी कर्म भूमी में, जन्म भूमी में पड़े हैं और इसलिए आप में गरव का भाव होना और गरव के कारण आत्म विष्वात से भरा हुआ आपका जीवन होना ये भहुत स्वाभाविक है साथियों, हमारा देश इस वर्ष अपनी आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा है सेंकडो वर्षों की गुलामी से मुक्ति दिलाने के लिए असम के अंगिनत लोगों का योगदान है जो उस समय थे, उन्होंने देश की आज़ादी के लिए जीवन दे दिया अपनी जवानी खपा दी, अब आपको नए भारत के लिए आत्मनिर्भर भारत के लिए जी करके दिखाना है जीवन को सार्थक करके दिखाना है अपसे लेकर भारत की आज़ादी के सो वर्ष पुरे होने तक ये 25-26 साल आपके जीवन के भी स्वननिम वर्ष है आप कलपना कीजिए उन्नी सो बीस इक्कीस में जो नौजवान जो बेटी आपकी उमर की होगी आज आप जिस उमर के होगे उन्नी सो बीस इक्कीस के कालखन में वो क्या सपने देखते होंगे वो अपने किन बातों के लिए जीवन ढालते होंगे किन कामों की पूर्ति के लिए अपने आपको खपाते होंगे अगर थोड़ा सा स्मरन करें सो साल पहले आपी की उमर के लोग क्या करते थे तो आज आगे के लिए आपको क्या करना ये सोचने में देर नहीं लगेगी ये आपके लिए गोल्डन प्रियर्ड है तेजपुर का तेज़ पूरे भारत में पूरे विश्व में फेलाईए असम को नौर्थ इसको विकास की नई उचाईयों पर ले जाएगे हमारी सरकार आज जिस तरह नौर्थ इसके विकास से जूटी है जिस तरह कनेक्टिविटी, एजुकेशन, हेल्थ हर सेक्टर में काम हो रहा है उससे आपके लिए अनेकों रही संभावनाएं बन रही है इन संभावनाओं का पूरा लाब उठाईए आपके प्रयास ये बताते हैं कि आप में एक शमता भी है नया सोचने, नया करने का सामर्थ भी है साथियों, तेजपूर युनिवर्सिटी की एक पहचाम अपने इनोवेशन सेंटर के लिए भी है आपके ग्रास रूट इनोवेशन्स बोकल फोर लोकल को भी नई गती देते हैं, नई ताकत देते हैं ये इनोवेशन्स स्थानिय समस्याओं को सुलजाने में काम आ रहे हैं जिससे विकास के नए द्वार खुल रहे हैं अब जैसे मुझे बताया गया कि आपके डिपार्टमेंट अब केमिकल साइंस ने पीने के पानी को साफ करने के लिए एक कम किमत वाली आसान टेक्नलोजी पर काम किया है इसका लाप असम के अनेक गाउं को हो रहा है बलकि मुझे तो यह बताया गया कि अब यह नई टेक्नलोजी चतिशगड में, उडिशा में, बिहार में, करनाटर का, राजवतान जैसे राज्यों तक भी पहुँच रही है मतलब यह आपकी किर्थी पता का फैल रही है भारत में इस प्रकार की टेक्नलोजी के विकास से हर गर जल पहुचाने का जल जीवन मिशन को जो सपना है उसको एक ससरतिकन होगा साथियों, पानी के अलावा, गावों में वेस्ट एनरजी, कचरे से कंचन इसमें बदलने का जो बीड़ा आपने उठाया है, उसका प्रभाव भी बहुत बड़ा है फसलों के अवसेश, हमारे किसानों और हमारे परियावरण दोनों के लिए बड़ी चुनोती है बायो गैस और और ओर्गनिक फर्टिनलाइजर से जूड़ी एक स्वस्त्री और प्रभावी टेकनोलोजी को उसको लेकर जो काम आप अपनी उनिवर्सिटी में कर रहा है उससे देश की एक बहुत बड़ी समस्य अहल हो सकती है साथियों मुझे ये भी जानकारी दी गई है कि तेजपुर उनिवर्सिटी नौर्थ इसकी बायोडार्वर्सिटी और रीच हेरिटेज को समरक्षित करने का भी अभ्यान चला रही है नौर्थ इसके आदिवासी समाज की वो भाशाएं जिन पर विलुप्त होने का खत्रा है उनको डॉक्युमेंट करना बहुत सरहानिय काम है इसी तरह संत स्रिमंत संकर देव जी की जन्म भूमी नौगाओं के बाता द्रवस्थान में सद्यों पुरानी लकडी पर उकेरी गई कलाका उसका प्रिजिर्वेशन हो या फिर गुलामी के कालखण में लिखी गई असम की किताबों और प्रेपर्स का डिजिर्टी कला हो आप वाकई इतने विवित कामों पर लगे हुए है कोई भी इसको सुनेगा उसको घर्व होगा कि इतना दूर हिंदुस्तान के पूर्वी छोर पर तेजपूर में ये तफस्या हो रही है, साधना हो रही है आप वाकई कमाल कर रहे है साथियों मैंने जब इतना कुछ जाना तो मन में ये सवाल भी आया कि स्थानिय विशों पर, स्थानिय आवश्रक्ताव पर इतना काम इतनी रिसर्च करने के पिरणा आपको कहां से मिलती है इसका जबाब भी तेजपूर उनिवर्सिटी केंपस में ही है अब जैसे आपके होस्टेल्स चराईदेव निलांचल कंचन जंगा पटकाई धानसिरी सुबंसिरी कोपिली ये सभी परवतों, चोटियों और नदियों के नाम पड़ है और ये सिर्फ नाम नहीं है ये जीवन की जीती जाती प्रयना भी है जीवन यात्रा में हमें अनेक बुश्किलों अनेक परवतों का सामना करना पड़ता है कई नदियों को पार करना पड़ता है एक बार का काम नहीं होता आप एक परवर चड़ते हैं तो फिर दूसरी की तरह बढ़ते हैं हर परवात औरन के साथ आपकी जानकारी भी बढ़ती हैं आपका एक्सपर्टाइज भी बढ़ती है और नई चुनोतियों को लेकर आपका परस्पेक्टिव तयार हो जाता है इती तरह नदिया भी हमें बहुत कुछ सिखाती है नदिया कही साहा एक धाराओं से मिलकर बनती है और फिर समंदर में मिल जाती है हमें भी जीवन में अलग-अलग लोगों से ग्यान देना चाहिए सीखना चाहिए और उस सीख के साथ आगे बढ़ते हुए अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहिए साथियों जब आप इसी एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो असम नौर्थीस देश के विकास में अपना योगदान दे पाएगा अपने देखा होगा कोरोना के इस कान में आत्म निर्भर भारत अभ्यान हमारी वोकेबलरी का अहम हिस्सा हो चुका है हमारे सपनों के अंदर वो घुल मिल गया है हमारा पुर्शार्थ, हमारे संकल्प, हमारी सिद्धी, हमारे प्रयास सब कुछ उसके इर्द-गिर्द हम अनुभाव कर रहे हैं लेकिन आखिरी अभ्यान है क्या आखिर बढ़लाओ क्या हुआ रहा है क्या यह बढ़लाओ सिर्फ रिसोर्सिज में है क्या यह बढ़लाओ सिर्फ फीजिकल इंफरसेक्टर में है क्या यह बढ़लाओ सिर्फ टेक्नलोजी में है क्या बढ़लाओ सिर्फ बढ़ती एकोनामिक और स्ट्राटेजिक माइट का है। ऐसे हर सवाल का जवाब हां में है। लेकिन इन में से भी जो सबसे बड़ा परिवर्तन हैं वो है इंस्टिंग का, एक्षन और रियक्षन के नजरिय का है। हर चुनोती, हर समस्य से निपटन का हमारी वा देश का अंदाच, देश का मिजाच अब कुछ हटकर है। इसका एक ताज आउदारा तो अभी हमें क्रिकेट की दुनिया में देखा है। आप लोगों में से बहुतों ने भारतिय क्रिकेट टीम के ऑस्ट्रेलिया टूर को फॉलो किया होगा। इस टूर में क्या-क्या चुनोतियां हमारी टीम के सामने नहीं आई। हमारी इतनी बुरी हार हुई लेकिन उतनी ही तेजी से हम उबरे भी और अगले मैच में जीत हासिल की। चोट लगने के बावजूत हमारे खिलाडी मैच बचाने के लिए मैदान पर डटे रहे। चैलेंजिंग कंडिशन्स इसमें निराज होने के बयाए हमारे युवा खिलाडियों ने चैलेंज का सामना किया। नए समाधान तला से कुछ खिलाडियों में अनुभव जरूर कम था लेकिन होसला उतना ही बुलत दिखा। उनको जैसे ही मोका मिला उन्होंने इतिहास बना दिया। एक बहतर टीम को अपने टैलेंट और अपने टेंप्रामेंट में वो ताकत थी जिससे उन्होंने इतने अनुभवी टीम को इतने पुराने खिलाडियों की टीम को पराजित कर दिया। युवा साथियों, क्रिकेट के मैदान पर हमारे खिलाडियों की ये परफर्मन्स सिर्फ स्पोर्ट के लिहाँ से इंपोर्टन नहीं है, एक बहुत बड़ा लाइफ लेशन भी है, पहला लेशन ये कि हमने अपनी एबिलीटी पर विश्वास होना चाहिए, कॉन्फिडन्स हो लेकर है, हम अगर पॉजिटिव माइंड से लेकर आगे बढ़ते हैं, तो रिजल भी पॉजिटिव ही आएगी, त्रीसरा हो सबसे हैंबलेशन, अगर आपके पास एक तरफ सेफ निकल जाने का आप्शन हो, और दूसरी तरफ मुश्किल जित का विकल्प हो, तो आपको वि अगर जीतनी की कोशिश में कभी कभार असभलता भी हाथ लगे, तो इसमें कोई नुक्षान नहीं है, रिस्क लेने से, प्रयोग करने से डरना नहीं है, हमें प्रोएक्टिव और फियरलेस होना ही पड़ेगा, हमारे भी तर जो फेलियोर का डर होता है, हम जो अननेसेसरी प्रेसर अपने उपर लेते हैं, उचसे जब आप बहार निकलेंगे, तो फियरलेस बनकर उभरेंगे भी, साथियों, हमसले से भरा हुआ अपने लक्षों के प्रती समर्पित, भारत सिर्फ क्रिकेट की फिल्ट पर दिखता ऐसा नहीं है, हैं, आप भी तो इसी ही एक तस्वीर हैं, आप आप में जबात से सेल्फ कॉंफरेंस से भरे हैं, हैं, आप लिट से हड़कर सोचने और चलने में डरते नहीं हैं, आपके जैसे इसी युवा उर्जा ने कोरोना के खिलाप अपने लड़ाई में ही भारत को बहुत मजबुत ही दी हैं, आपको याद होगा, इस लेड़ाई की शुरूवात में ऐसी आशंगाई जताई गई थी, कि इतनी बड़ी आबादी वाला भारत, रिसोर्सिच के अभाव में कोरोना से तभाव हो जाएगा, लेकिन भारत ने दिखाया कि रिजॉल और रिजिलियन्स अगर आपके पास हैं, तो रिसोर्सिच तैयार होते देर नहीं लगती, भारत नहीं यही किया, भारत ने हालत से समझोता करने के बजाए, मुसीबत बड़े इसका इंतजार करने के बजाए, तेजी से फैस्ट ले लिए, प्रोएक्टिव होकर फैस्ट ले लिए, इसी का परणाम है, कि भारत वायरस से ज़्यादा प्रभावी रूप में बढ़ पाया, प्रभावी रूप से लड़ पाया, मेड इन इंडिया सॉलुशन से हमने वायरस के फालाव को कम किया, अपने हेल्द इन्फ्रा को बहतर किया, अब हमारे वैक्षिन से जुड़ी रिसर्च और प्रोडॉक्षन की ख्यमता, भारत के साथ साथ दुनिया के नेक देशों को सुरक्षा कवज का विश्वाद दे रही है, अगर हम अपने वैज्ञानी को, अपने रिसर्चर्स, अपने स्कॉलर्स, अपने साइन्टिस्स, अपनी इंडिस्ट्री की ताकत पर वरोसा ना करते, तो क्या ये सफलता संबव हो पाते हैं? और साथियों, सिर्फ हेल्ट सेक्टर ही क्यों? हमारा डिजिटल इंफास के ज़र ही लीजिए. अगर हम भी ये मान कर बैठ जाते हैं, कि भारत में लिट्रसी के भाव में, डिबीटी, डारेक मेनिफिट ट्रांसफर और डिजिटल लेंदेन संबव नहीं हैं, तो क्या कोरोना जैसे संकट में सरकार गरीब से गरीब तक इतने प्रभावी डंग से पहुँच पाती? आज जिस फिंटेक में, डिजिटल इंक्लूजन में, हम दुनिया के अगरनी देशों में सामिल हैं, वो क्या कभी संबव हो पाता? आज का भारत समस्या के समाधान के लिए, एक्स्परिमेंट से भी नहीं डरता, और बड़े स्केल पर काम करने से भी पीछे नहीं अडरता. सबसे बड़ा बैंकिंग इंक्लूजन अभीयान भारत में हो रहा है, टॉइलेट बनाने का सबसे बड़ा अभीयान भारत में, हर गरीब परिवार को घर देने का अभीयान भारत में, गर गर जल पहुंचाने का सबसे बड़ा अभ्यान भारत में सबसे बड़ी health insurance कीम भारत में और अब सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान भी भारत में इन सब का पहुत बड़ा लाब नौर्थ इसको हुआ है असम के लोगों को हुआ है ऐसे कारकम तभी चल सकते हैं जब देश और समाज आत्म विश्वात से भरा हो देश यथा स्थित्री को बदलने के लिए इनोवेट करने के लिए पूरी शक्ति लगा रहा हो साथियों आज जिस प्रकार दुनिया में भारत में नई टेक्नलोजी का प्रसार हो रहा है उससे हर छेत्र में नई संभावनाय पैदा हो रही है आज हम बिना ब्रांच के बैंक बिना शोरूम के रिटेल बिजनेश बिना डाइनिंग हॉल के क्लाउट किचन ऐसे अनेक प्रयोगों को रोज मना की जिन्दगी में देख रहे है ऐसे में ये भी संभाव है कि भविश की उनिवर्सिटी पूरी तरह से वर्चूल हो और दुनिया भरते स्टूडन्स और फैकल्टी किसी भी उनिवर्सिटी का हिस्षा बन सके इस प्रकार की ट्रांस्फर्मेशन के लिए हमारे पास एक जरूरी रेगुलेटरी फ्रेम पर होना बहुत जरूरी है नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने माध्यम से लगातार उसकी कोशिश की जा रही है इस पॉलिसी में टेक्नलोजी के जादा से जादा उप्योग मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन और फ्लेक्सिबिलिटी को प्रोशाइद किया जा रहा है नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जाटा और डाटा अनालेटिक्स के लिए हमारे एजुकेशन सिस्टिम को तयार करने पर बल देती है डाटा अनालेटिक्स की मदद से एड्मिशन से लेकर टीचिंग और इवेलुशन तक पूरी प्रक्रिया बहुत बैसर हो जाएगी मुझे भी स्वाथ है कि तेजपुर उनिवर्सिटी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के इन लक्षों को सिद्ध करने में अहें भूमिका निभाएगी मुझे तेजपुर उनिवर्सिटी के ट्रैक रिकॉर्ड और उसके सामर्थे पर पूरा भरुसा है और मैं अपने स्टूडन साथियों को ये बात विशेश तरपर कहूंगा कि जब आपकी फॉर्माल एजुकेशन पूरी होती है तो आप सिर्फ अपने फूचर के लिए नहीं बलकि राष्ट के फूचर के लिए ये काम करते हैं आपको से एक बात याद रखे अगर आपका परपजूचा है तो आपको जीवन के उतार चड़ाव से उतना असर नहीं पड़ेगा आपके जीवन के आने वाले 25-26 साल आपके केरियर के साथ साथ देश के भाग्य को भी तै करने वाले हैं मुझे भी स्वास है कि आप सभी देश को नई उचाई पर पहुँचाएंगे 2047 जब देश आज़ादी का सो साल मनाते होगा तो यही 25-26 साल का कालखन आपके योगदान से आपके पुर्शारते आपके सपनों से भराववा होगा कलपना कीजिए आज हदी के शतक में आपके ये 25 साल कितना बड़ा रोल प्यदा करने वाले हैं आईए सातियों अपने आपको उन सपनों के लिए सज्ज कीजिए चल पड़े संकल्प के साथ चल पड़े सपनों को लेकर चल पड़े सिद्धी पाने के मकसद से निकल पड़े देखिए जीवन सफल ताओं की एक-एक उचाई को पार करता जाएगा आज के इस पवित्र उसर पर आपके परिवार जनों को आपके सिख्षक जगत को आपकी सभी फ्रकेल्टीज को आपके सपनों को सब को बहुत-बहुत शुब कामनाय देता हूं सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले